Hello my lovely soul family, कैसे हैं आप सब? आशे करती हूँ, आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अतनों के साथ सुरक्षित होंगे आज की जो reading होने वाली है, उसका topic होगा कि क्या आपके partner आपको लेके positive हैं? जी हाँ, क्या आज भी आपके बारे में सुनते ही उनके मन में या गुसा या किस टाइप की feelings आती है, यह हम देखने की कोशिश करते हैं शुरू करते हैं आज की reading, angels को thank you बोलके, life में आपके कुछ भी हो जाए, लेकिन हमेशा grateful रहे है, angels को thank you और प्रणाम बोलते रहे हैं शुरू करते हैं, जब तक हम card शेफल करें, आपको अपने partner का नाम लेना है, ताकि आपकी energy की साथ हम resonate कर पाए हैं शुरू करते, oh my god, सबसे पहले दो card आ गए है, strength, दूसरा है यहाँ पे, pentacles, अपने partner का नाम लेते रहे हैं, दो cards और आ गए है, eight of cups, night of wands, oh my god, आपकी person बहुत जादा possessive है, यह मैं बोल सकते हूं, बहुत ही जादा possessive है आपको लेके, relationship में थे तब भी और अब भी, जी हा आप भी equally possessive है, कैसे हम बताते हैं, आपके person ना कुछ इस type के इनसान है, कि उनका साफ सिदा फंडा है, कि अगर कोई चीज मेरी नहीं ना, वो चीज किसी और की भी नहीं, जी हाँ, मतलब कि जब वो आपके साथ relationship में भी थे, तब आपने देखा हुगा, एक अलग type की possessiveness है, एक होता है कि ठीक या, इधर मत जाओ, protective nature, लेगिन आपके person का जो है, वो ना बहुत जादा possessive nature है, positive का मतलब है, इतने जादा possessive, वो सोचते हैं कि अगर ये person है ना, तो ये सिर्फ और सिर्फ मेरा है, या फिर मेरी है, और बाकी दुनिया में कोई भी हो, in fact वो, मैं लिए आपके parents से भी ऐसे बोलते होंगे, या फिर आपसे बोलाओगा कि तुम सिर्फ मेरे और किसी के भी नहीं, कहीं पर जाना हो, वो ये चाहते ही नहीं है कि आपको कोई देख भी ले, आपके साथ जो लोग रोज रहते हैं, आपके friends हो सकते हैं, हो सकता है, वो same gender के हो, हो सकता आपके friends का group लड़को काई हो, या फिर लड़को काई हो, वो चाहते ही नहीं है, वो in fact आपके friends से भी बहुत जादा jealous फील करते होंगे, और वो ये बाते सिर्फ और सिर्फ आपी को बताते हैं, कि मुझे तुमारे friends से भी jealousy होती है, क्योंकि वो ऐसे लोग है, जिनको मौका म नहीं मिलता है किसी तरीकी से, वो आपसे बोलते होंगे, तो आज भी हो सकता है, most of the people मेरी वीडियो देख रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है, वो no contact में है, वो separation में, लेकिन आज भी इमें देख रहे हो, जैसे कि कहीं पर friends में बैठे हैं, आपकी बाते चल गई, या फिर अप की भी बात कर रहे हो, लेकिन जब आपकी बात आती है, इस बात पर कोई मजाक नहीं करेगा, या फिर कोई आलतो फालतो नहीं बोलेगा, अगर उनका कोई दोस्त, या उनकी कोई दोस्त मजाक में भी बोलेते हैं, या ये तो इसके साथ है, या तो ये भाबी या भाईया ज सोचते हैं और शोचते भी हैं डर के मारें आप इसी और के साथ है रूमैंटिक हुआ iemand कẹver आपको चूता होगा आपको कोई गोंता होगा आपको बोदा ग지가affолод मीब तो इस बात पे भी वह बहुत ज़्यादा पोजसे गया है, यह बात सोचते हैं ना, उनके मन में ऐसे बोलते हैं शरीर में कुछ अकडंसी होने लग जाना, पेट में मरोड टाइप की पढ़ना, इस टाइप की एनरजी मुझे आपकी परसन की दिखाई दे रही है, बहुत ही सेड़क्टिव सी एनरजी मुझे यहां पे फील हो रही है आपकी परसन की अंदर, मतलब कि वो बहुत ज़्यादे को यहां पे नाइट आप वांस आया है, रात को अकसर नहीं आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को न इतनी ज़ादा overthinking हो रही है, वो आपके बारे में 2400 गंटे ही है, यह जो परसन है ना, यह overthinking बहुत करते हैं, हर तरीके से हर situation को सोच लेते हैं, लेकिन जो करना है ना, वो वही नहीं कर पाते हैं, लेकिन हर तरीके से कोई भी situation को कितना बुरा हो सकता है, वो सोच लेते हैं तो कहीं ना, कहीं यह जब सोचते हैं ना, तो यह सोच के उनको बहुत ज़ादा ना, बहुत दुख होना लग जाता है, बुरा सा लगना लग जाता है, कि मेरे परसन किसी और के साथ, किसी और की बाहों में, in fact, आपके परसन इतने ज़ादा possessive है, आप mind मत कीजिएगा, ले इस बात का ख्याल वी ना, उनको बहुत जादा दुख और दर्ज देता है, बहुत जादा, तो मैं देख रही है, और स्ट्रेंथ का काड़ियां पर आया है, जिससे यह पता चलता है, कि आप उनके लाइफ में सिर्फ उनके पार्टनर या सोल मेट या गर्ल्फरेंड जानी है, यह सारी चीज़े जो है, वो आपी से उनको मिलता था, ऐसा प्यार भी वो आपी से प्राप्त करते थे, क्योंकि आपके अलावा उनके लाइफ में ऐसा कोई नहीं था जिनको यह सारी बात बता पाएं, यह एक्स्प्रेस करता हैं, क्योंकि उनके लाइक ऐसा कोई भी नहीं था उनकी लाइफ में जो ये सारी बाती समझ पाया अब देख लेते हैं और कैसे सोचते हैं आपके परसंगे यहां पर है फोगिवनेस देखिए आपकी परसंग यह चाहते हैं कि आप उन्हें माफ कर दे पता नहीं क्योंकि इस गल्ती की माफी यह मांग रहे हैं देखिए अपना दिल यहां पर है दिल को लेके बहुत जादा इंसेक्यूर अपनी फीलिंग्स को लेकर बहुत जादा इंसेक्यूर उनको ऐसा लगता है इजो डेविल है मतलब आपकी लाइफ में गर कोई परसंग आ चुका है या कभी आ जाएगा तो उनका जो दिल है just move on लेकिन उनका ही दिल जानता है उनको कितना जादा बुरा लगता है 24 गंटे आपको सोचते रहते हैं जब दूसरों की बाहूं में या दूसरों के साथ दूसरों के साथ हसते हुए या दूसरों के साथ कडलिंग करते हुए पास आते हुए हग करते होए, वो ये बस ये चाहते हैं कि इसकी बॉड़ी पे, इसके दिमाग पे, मेंटिली, सोल फुली, मतलब सिर्फ मीराई हग है और किसी का नहीं, ये सोचते हैं कि किसी तरीकी का मिराकल हो जाए हमेशा दुआओं में आपको याद रखते हैं जी हाँ, दुआ बिलकुल मांगते हैं आपके लिए और ये भी दुआ मांगते हैं कि हे बगवान, हे इश्वर, हे अल्ला हे जीजस, हे उपर वाले प्लीज मेरे परसन को सब्द्धी दीजिए, प्लीज मेरे परसन के मन में थोड़ा से मेरे लिए प्यार भर दीजिए ताकि वो आके मेरे को एक बार माफ कर दे कोई ऐसे चमतकार कर दे ऐसा वो हमेशा सोचते रहते हैं और हाँ, एक चीज और एक सब्सक्राइब कम्प्लीशन, आपके बिनाना बहुत ज़दा अधूरा सा फील करते हैं एक चीज मुझे यहां पर और नज़र आ रही है हो सकता है आपके जो परसन है उनके पेरेंट सुनके रियल ना हो I know सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगा मतलब कि हो सकता है या अपने किस रिलेटिव के घर पले बड़े हो या किसी फ्रेंट के पास या फिर को रिष्टेदार के पास इनके रियल पेरेंट्स नहीं हो या फिर अडॉप्टेड हो या चाचा चाची, ताया या कोई भी मामा ममी को ये मामी पापा बोलते हो तो ये ना उनको बहुत ज़्याद करते हैं और जब उनकी याद आती है तो आपकी बहुत ज़्याद आती है कि अगर मेरे अपने मेरे पास नहीं है ठीक है? मेरा कोई तो था जो मेरा अपना था जिसके साथ मैं अपनी फैमिली शुरू करता है या करती लेकिन वो भी मेरे हाथ से निकल गए तो मुझे बहुत ज़्याद बुरा फील होता है हमेशा जब अपनों को याद करते हैं तो आपको ज़रूर याद करता है कि कमी बहुत है बिटर स्वीट आदोने के बीच में जो बिटर स्वीट रिष्ता था करवाहट का, मीठा सा, खटा सा तब तो ऐसा लगता था कि ओहो लडाई हो गई, बहुत बड़ी डील हो गई और तब तो बहुत बुरा लगता था लगता था बस कोई पॉइंट छोडने नहीं है बस एक दूसरे को कितना भी नीचा दिखा रहे लेकिन अब रेलाईज होता है कि वो सारा कुछ प्यार का पार था, वो सारी छोटी-छोटी चीज़े थी जो आपके रिष्टे को यूनीक बनाती थी तो आपके परस्ण ये सारी चीज़ें भी करके बहुत जादा याद करते है याद करके रोते भी हैं बहुत अधस से सकते हुए मुझे निजर आ रहे हैं आपके person की तरफ से कुछ love messages हम देख लेंगे क्या सोच रहे हैं इस वक्त आपके person इस वक्त क्या सोच रहे हैं ओके बहुत सारे love messages आ गये हैं यू आर मैं other half तुमारे बिना मुझे complete feel नहीं होता देखो completion का काड़ यहां पे आया था ऐसा लगता है तुम ही मेरे husband तुम ही मेरी wife हो जैसे भी resonate करता है your dreams are my dreams इसका मतलब ये भी है कि वो आपके सपने जरूर देखते हैं हमेशे सोने से पहले आपके बारे में सोचते हैं you forgive me when I do wrong तो देखो forgiveness का काड़ आ गया था तो इसका मतलब ये है कि आज भी आप से उमीद करते हैं कि काश आप प्यार के कारण आप इन्हें आज भी माफ कर दो you keep little memories of things we have done छोटी छोटी memories जो चीज़े आपने की साथ में पल विता हैं इंटिमेट पल हो सकते हैं या फिर हो सकते हैं प्यार भरे पल हो सकते हैं यह सारे चीज़े वह याद करके बहुत ज़्यादा परिशान से होते हैं मुझे नजर आ रहे हैं बहुत ज़्यादा you find my weird habits adorable आपको उनके जितनी भी weird habits आप तो उनसे सच्चा प्यार करते थे आपके लिए तो उनका कुछ भी करना बहुत ज़्यादा अडॉरिबल होता था यह चीज उनको अभी आता रही है आप उन्हें कभी भी जच नहीं करते थे तो वे यह टॉक वाक और इवन स्माइल और laugh और cry just melts my heart जिस तरह की सब हसते हैं रोते हैं लड़ते जगड़ते हैं उनसे हमेशा मतलब बच्पने से पेश आते हैं हमेशा स्माइल करते हैं कुछ भी चीज़ आप करते थे उनको बहुत अच्छा लगता था बहुत प्यार था प्यार को कैसे निभाना है ये भी तुम से सीखा लेकिन मैंने ही तुमारा साथ छोड़ दे इस चीज़ का उनको बहुत जादा पच्छतावा और रिग्रेट भी है जिसके लिए वो ग्लेम अपने आपको ही करते हैं आशक करती हूँ ये रिडिंग पसंद आई होगी अगर हां तो प्लीज कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके बेल आइकन दबाकर लाइक करके जरूर चाहिएगा मिलूंगे आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गॉड ब्लिस यू आन लव यू अल